Hello friends, welcome to Sonisvision Legal channel. आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा अगर आप किसी एम्प्लॉय को हायर करते हैं तो कैसे आपको उसे non compete agreement sign करवाना है। अगर आप एक एम्प्लॉय है तो आपके पास क्या राइट्स हैं, आपकी ड्यूटीज क्या हैं और किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है अगर आप किसी भी कंपनी के अंदर एक बॉन्ड साइन कर रहे हैं। सबसे पहली बात, क्या कंपनी फ्रीलांसर्स से non compete agreement bond sign करवा सकती है या फिर सिर्फ एम्प्लॉयज से ही non compete and bond sign करवा सकती है? देखिए, लॉ के अंदर कोई भी डेफिनेशन डिफाइंड नहीं है non compete clause को लेके, एन डी ए को लेके। एक्चुअली में होता क्या है, ये सारी चीज़ें कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से निकल कर आई हैं। जुडिशियल इंटरप्रिटेशन जो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ने दी है, जो उनके जजमेंट है, वहाँ से ये सब निकल कर आया है। और जो नॉन कम्पीट है, एन डी ए है, ये सब एक बाय प्रोडक्ट है मेन एग्रीमेंट का। अब सबसे पहले समझते हैं नॉन कम्पीट होता क्या है। आपके साथ एक एम्प्लॉय काम कर रहा है, आप उसको ज्ञान दे रहे हो, सारी चीज़ें सिखा रहे हो, ट्रेनिंग दे रहे हो, तो वो उस टाइम पीरियड के लिए आपके कंपटीशन के साथ काम नहीं कर सकता है। अगर वो करता है तो आप उस पर केस फाइल कर सकते हो। नॉन कम्पीट वहाँ पे जस्टिफाइड है कि हाँ, हमने उसको स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन दी है, ट्रेनिंग दी है, अब वो कंपटीशन के साथ काम नहीं करेगा। कुछ टाइम पहले इन्फोसिस ने अपने एम्प्लॉय से non compete agreement sign करवाया था। जो इन्फोसिस के एम्प्लॉय थे उन्होंने T C S, I B M, Cognizant, Wipro, in companies में आके अपने सी वी लगा दिए। इन्फोसिस की फाउंडिंग टीम ने, डायरेक्टर्स ने कहा कि ये सिक्स मंथ्स तक जब इन्फोसिस को छोड़ेंगे कंपटीशन को ज्वाइन नहीं कर सकते according to their agreement and clause. Article twenty one कहता है अगर कोई भी पर्सन किसी को काम करने से रोकता है, कोई भी एग्रीमेंट किसी भी पर्सन को काम करने से रोकता है तो वो वॉइड होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो अगर आप किसी एम्प्लॉय से साइन करवा रहे हो तो क्या अब ये एग्रीमेंट वॉइड होगा? देखिए, अगर आपने एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दी है, ये फ्री कंसेंट से एग्रीमेंट साइन करा गया है और कंसिडरेशन इन्वॉल्व है in the form of training and salary जो आप एम्प्लॉय को पे कर रहे हो, तो यस, नॉन कम्पीट को आप एग्जीक्यूट कर सकते हो, वहां पे वो वॉइड नहीं होता है। बट अगर आप ट्रेनिंग नहीं दी, वहां खर्चा नहीं करा, उसको प्रूफ नहीं कर पाए, तो वहां पे आप नॉन कम्पीट क्लॉज को एग्जीक्यूट नहीं कर पाओगे। अब बात करते हैं मून लाइटिंग की। ये भी काफी टाइम से काफी चर्चा में आ गया आफ्टर कोविड। देखो, मून लाइटिंग में क्या हुआ, लोग घर से काम कर रहे थे पैंडेमिक में, दूसरी कंपनीज के साथ उन्होंने काम करना चालू कर दिया और कंपनीज कभी भी मून लाइटिंग अलाउ नहीं करती है क्रिटिकल लेवल एम्प्लॉयज के लिए जिनके पास डेटा है, उनके स्ट्रिक्ट पॉलिसीज होती है, उनको कभी अलाउ नहीं करा जाता। तो हाँ, अगर आप एक प्राइवेट जॉब कर रहे हो, अच्छे खासे मैनेजर लेवल पे हो, टॉप मैनेजमेंट लेवल पे हो, और आपके एग्रीमेंट के अंदर साफ लिखा हुआ है कि आप इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं कर सकते हो, स्किल शेयर नहीं कर सकते हो, तो आप मून लाइटिंग नहीं कर सकते हो। और फैक्ट्रीज एक्ट के अंदर भी क्लियरली मेंशन है कि एक एम्प्लॉय सिर्फ एक कंपनी के अंदर ही काम कर सकता है, दो कंपनीज के लिए वो एक साथ काम नहीं कर सकता, क्योंकि इससे देखिए कंपनीज का डेटा ब्रीच हो सकता है। अब आठ दस घंटे आप एक कंपनी के लिए काम कर रहे हो, चार घंटे मून लाइटिंग कर रहे हो, तो अल्टीमेटली जिस कंपनी के लिए आप काम कर रहे हो वहाँ प्रोडक्टिविटी का नुकसान होगा मून लाइटिंग से, उस कंपनी को डैमेज होगा, इसलिए मून लाइटिंग करना अलाउ नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ non compete clause का। आप अनअकैडमी की सेल्स संभालते हो ऑफलाइन जयपुर के अंदर। अब बायजूस से आपको ऑफर आता है ज्वाइन करने के लिए जयपुर के सेल्स के लिए। अब बायजूस अनअकैडमी डायरेक्टली कंपटीशन के अंदर है, अनअकैडमी ने आपसे नॉन कम्पीट साइन करवा रखा है, एन डी ए साइन करवा रखा है, तो उस केस में आप बायजूस को ज्वाइन नहीं कर सकते। इस चीज़ का ध्यान रखना क्योंकि वहाँ पे अनअकैडमी के सेल्स के प्रोसेस, क्लाइंट्स, हर चीज़ हैम्पर हो सकती है। तो जब भी आप किसी कंपनी के साथ एग्रीमेंट साइन करो, आपको इन चीज़ का ध्यान रखना है कि उनके एन डी ए में क्या मेंशन है, उनके नॉन कम्पीट में क्या मेंशन है, ट्रेनिंग वो आपको कितनी प्रोवाइड कर रहे हैं और कितने टाइम पीरियड के लिए वो आपके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा रहे हैं। फिर उसके बाद आप उस एग्रीमेंट को साइन करिए और क्या पर्टिकुलर टेरिटरी में आपके ऊपर रेस्ट्रिक्शन है या पैन इंडिया उन्होंने आपके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा दी है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको एम्प्लॉयमेंट बॉन्ड के बारे में, कॉन्ट्रैक्ट के बारे में और जानना है तो हमें इस नंबर के ऊपर आप कॉल कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे हम ऐसे काम की इन्फॉर्मेशन वीडियो लेकर आए आप लोगों को तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, हम लोगों को सपोर्ट दिया, उसके लिए धन्यवाद।